तो वहीं ये बड़ी खबर मध्यव्ण प्रदेश से सामने आ रही है जहाँ नौतपा का आखरी दिन है ये बड़ी और एहम जवानकावी आपको बता रहे हैं लगातार मौसम का मिजास पदलता हुआ देखा जा रहा था और आज प्रदेश में नौतपा का आखवे दिन है साथी बता दे कि बोपाल जबरपूर समेते कि जिलो में आंधी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है लोगों को राहत मिल सकती है वही ग्वालियर निवाडी समेते 14 जिलो में लू का अलर्ट भी रज़रा रहा है ये बड़ी खबर सामने आ रही है प्रित्वी पूर सबसे गरन रहा जोहां का तापमान 47.5 डिग्री दर्च किया गया है ये बड़ी खबर सामने आ रही है और आज भी आंधी बारिश और गर्मी का दौर देखने को मिल सकता है प्रदेश में साइकलोनिक सर्क्यूलेशन सिस्टम अब आक्टिव हो चुका है तो कई जिलों में बारिश के आसार है और कई जिलों में लू का इलर्ट भी जारी किया गया है इसके बाद मौसम की मिजास में परिवर्टन देखा जा सकता है और कई जिलों में लोगों को अब आंधी बारिश देखने को मिल सकती है और राहत का भी सामना करने को मिलेगा साथी अगर वात करें ग्वालियर और निवारी की तो समेत 14 जिलों में लू का इलर्ट भी जारी किया गया है ये बड़ी कबर सामने आ रही है वहीं प्रिथ्वीपुर सब्से गरब रहा जागा तापमान 47 दशवलव 5 डिग्वी सेर्सियस दर्च किया गया है और आज भी आंधी बारेश और साथी गर्मी का दौर भी जावी रह सकता है ये मज़्य प्रदेश से मौसम को लेकर बड़ा अपडेट आपको बता रहे हैं प्रदेश में साइक्रोनिक सर्मिलेशन सिस्क्रम अक्टिव हो चुका है कई जिलों में लू का अलर्ट है तो कई जिलों में बारेश और आंधी का भी सामना लोगों को करना पर सकता है